Hello and welcome back my dear student. तो आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो हम लोग Wren And Martin के बुक टू स्टार्ट कर चुके हैं हम लोग, और इस बुक से हम लोग पहला चैप्टर पढ़ रहे हैं। और पहला चैप्टर जो है ये ANALYSIS, TRANSFORMATION और SYNTHESIS से रिलेटेड है। तो जिसमें हम लोगों ने पहले चैप्टर में स्टार्ट किया था ANALYSIS OF SIMPLE SENTENCES। तो SIMPLE SENTENCE के ANALYSIS के अंदर जो आज का हमारा लेक्चर है ये है Lecture 3। तो आज जो है ये चैप्टर का थर्ड क्लास है और इसके अंदर हम क्या जानने वाले हैं, इसके अंदर हम Predicate के बारे में थोड़ा और विस्तार से जानेंगे और साथ ही साथ हम Complement के बारे में जानेंगे। चलिए बिल्कुल मैं आपको आ, सिंपल लैंग्वेज में आपको समझाने का कोशिश करूंगा कि ताकि आपको सभी चीज़ों का जो भी कंसेप्ट है, देखो यार आ, कुछ लोगों के ये कंप्लेन होते हैं कि सर आ, आप एग्जैक्ट बुक को क्यों नहीं पढ़ा रहे हैं। देखिए हमारा पर्पस और आपका पर्पस सेम है, और वो पर्पस क्या है, समझना। तो समझने के लिए अगर हमें चीज़ों को अगर तोड़ना मरोड़ना पड़े तो हमें तोड़ना चाहिए, ठीक है। तो कहने का मतलब है कि हमारा गोल होना चाहिए समझने पे। कहने का मतलब है कि अगर हम वही चीज़ समझा रहे हैं दूसरे sentence एग्जाम्पल के साथ तो उसमें क्या दिक्कत है। अगर किसी और sentence एग्जाम्पल के साथ आपको समझ में नहीं आ रहा है तो अगर मैं आप उसके जगह पे मैं कोई दूसरा एग्जाम्पल दे रहा हूँ तो उससे क्या दिक्कत है, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और अगर आपको एग्जैक्ट बुक ही पढ़ना है तो मेरा रिकमेंडेशन होगा कि बुक सबसे अच्छा चीज़ होगा, ठीक है, क्योंकि आप बुक से पढ़ोगे तो सारा चीज़ आपको मिल जाएगा, ठीक है, एक्सरसाइज भी मिल जाएगा, तो आप बुक से पढ़िए। और अगर आप देखो, आप टीचर के पास क्यों आते हो, किसी स्टूडेंट्स को टीचर का हेल्प का जरूरत क्यों पड़ता है, जहां पर उसे कोई कंफ्यूजन हो, चीज़ें समझ में नहीं आ रही हो, तभी लोग टीचर, टीचर्स के पास जाते हैं, टीचर से कंसल्ट करते हैं, कोई अपने कंफ्यूजन को, कोई डाउट को दूर करवाते हैं। लेकिन प्लीज़ ऐसा कभी-कभी जो बीच में, मतलब 90% तो लोग ठीक है, बहुत सेटिस्फाइड है कि सर कि आपने इस बुक को इतना सिंप्लीफाई कर दिया कि चीज़ें जो समझ में नहीं आ रही थी ना, अब चीज़ें बहुत आसानी से समझ में आ रहा है। लेकिन इसमें कुछ परसेंट लोग हैं जो कमेंट करते हैं सर कि आप एग्जैक्ट बुक को क्यों नहीं डाल रहे हैं, बुक से डायरेक्ट एग्जाम्पल क्यों नहीं ले रहे हैं। तो भाई इससे क्या फ़र्क पड़ जाता है, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इससे, ठीक है। हेलो एवरीवन, चलिए सभी लोग जुड़ने लगे हैं। Hi hello okay and good morning. चलिए अभी तो गुड मॉर्निंग, अब तो आफ्टरनून हो चुका है, तो स्टार्ट करते हैं, ध्यान दीजिएगा। देखो कहने का मतलब है कि एग्जैक्ट बुक ला करके अगर हम यहाँ पर भर देना तो भाई ये बुक से पढ़ लो, ज़्यादा बेटर होगा ना। यहाँ बुक भरने का जितना बोर्ड में कम चीज़ें लिखा हो ना उतना ही हमारे आंखों को अच्छा लगता है और हम समझ पाते हैं। ज़्यादा लिख करके भर देंगे तो फिर समझ में कुछ भी नहीं आएगा। देखो ध्यान देना, आज के चीज़ में हम समझेंगे क्या कि किसी भी sentence में कम से कम दो चीज़ चाहिए, Subject चाहिए और भाई verb चाहिए, Subject चाहिए और verb चाहिए, ठीक है। ये दो चीज़ चाहिए किसी भी sentence को कम से कम, जिसमें अगर हम डिवाइड करने का कोशिश करें तो इधर वाले पार्ट को हम Subject कहेंगे और इधर वाले पार्ट को जो verb वाले पार्ट है ये एक्चुअल में Predicate कहलाते हैं। Subject के अलावा Subject के अलावा जो भी चीज़ आते हैं ना वो क्या कहलाते हैं, Predicate कहलाते हैं, वो Predicate कहलाते हैं। ये बात तो आप सभी को पता है, ठीक है। तो Predicate आपका एक word का भी हो सकता है, Predicate में और भी word जुड़ सकते हैं, Predicate में और भी word जुड़ सकते हैं, ठीक है। जरूरी नहीं है कि Predicate एक ही word का हो, Subject एक ही word का हो। मैंने पिछले क्लास में आपको समझाया था कि Subject भी एक से ज्यादा word का हो सकता है और Predicate भी एक से ज्यादा word का हो सकता है। और अगर Subject भी एक ही word का है और Predicate भी एक ही word का है तो समझ लेना, अगर Subject एक ही word का है तो उसमें क्या है, Subject word है। Subject word का मतलब मेन Subject. और Predicate अगर एक ही word का है तो Predicate का सबसे इसेंशियल पार्ट क्या होता है, खुद वर्ब होता है। तो एक word के होगा Predicate तो उसमें केवल वर्ब होगा। अगर एक word का Predicate होगा तो केवल उसमें वर्ब होगा, वर्ब के अलावा और कुछ नहीं होगा, ठीक है। अगर Subject एक ही word का होगा तो वो Subject या तो कोई नाउन होगा या तो कोई नाउन इक्विवेलेंट होगा। बस इस चीज को समझ गए। अब आगे समझिए। अब ऐसा क्या ना कि जैसे जब हम आ, बचपन में इंग्लिश पढ़ना शुरू किए थे, हमारे स्कूल में पढ़ाए गए, तो हमें छोटे छोटे sentences लिखना सिखाए। हमें सबसे पहले छोटे छोटे sentences और sentence का जब स्ट्रक्चर बताया गया तो हमें बताया जाता था कि sentence में Subject होता है, Subject के बाद वर्ब होता है, वर्ब के बाद Object होता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। जैसे एग्जाम्पल हम एक लेते हैं, जैसे यहाँ पर एक एग्जाम्पल लेते हैं। जैसे एग्जाम्पल में हमने लिया कि Sachin Sachin plays cricket, Sachin plays cricket. अब देखो यहां पर क्या है, हम जब बचपन में जब पढ़ना स्टार्ट किए थे ना sentence स्ट्रक्चर जब हमारे टीचर पढ़ाया करते थे, और जनरली सभी के टीचर छोटे छोटे sentence को जब फ्रेम करना सिखाते हैं तो क्या बताते हैं कि sentence में Subject होता है, वर्ब होता है और वर्ब के बाद Object होता है। तो चलो भाई यहाँ पर हम देख रहे हैं कि सचिन Subject है sentence का और ये वर्ब है और ये Object है। ये क्या है, क्रिकेट क्या, ये Object है। बात समझ में आ रही है। चलिए तो एक एग्जाम्पल मैं और लेता हूं। जैसे कि हमने लिखा, हाँ जैसे हमने लिखा Sachin, Sachin is, Sachin is a boy, Sachin is a boy. अब इसमें देखो, इसमें Subject कौन है, इस sentence में Subject कौन है, तो सचिन Subject है और इज क्या है, is verb है और अ बॉय क्या है, ये Object है, ठीक है। अब ऐसा आपको बताया गया होगा, ठीक है। मतलब कहीं ना कहीं देखो यहाँ पर मेन चीज मैं आपको समझाना क्या चाहता हूं, मैं आपको समझाना चाहता हूं कि बचपन में जो हमें हमारे जो कंसेप्ट एक बनाया गया कि कोई भी word, कोई भी word जो कि वर्ब के बाद आता है उसे हम ऑब्जेक्ट मान लेते हैं। सबसे बड़ा गलती हम यहीं पर करते हैं। देखो बचपन में उतना ज़्यादा डिटेल में नहीं पढ़ाए जाते हैं। ऐसा नहीं कि बचपन में जो आपके टीचर पढ़ाए उनके पास कम ज्ञान था, कम नॉलेज था, लेकिन चूंकि आपकी समझ उस समय बहुत कम थी, हमारा ब्रेन बचपन में उतना ज़्यादा डेवलप नहीं होता है। जैसे जैसे हम बड़ा होते हैं, मैच्योर्ड होते जाते हैं, हमारा ब्रेन का विकास होता है, उसी के हिसाब से हम दूसरी चीज़ों के बारे में बात करते हैं। अगर बचपन में ही आप, आपको अगर Subject के अलावे, Subject वर्ब ऑब्जेक्ट के अलावे अगर आपके, आ, आपको अगर Complement के बारे में बताना शुरू कर देते हैं, मॉडिफायर के बारे में बताना शुरू कर देते हैं, आपको synthesis transformation के बारे में बताना शुरू कर, शुरू कर देते हैं, तो आप और भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो इतने सारी चीज़ों को समझने के लिए हमारा ब्रेन भी उस हिसाब से चाहिए। तो मोटे तौर पे हमारे टीचर क्या बताते थे कि Subject आता है, वर्ब आता है और वर्ब के बाद ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है। तो कभी-कभी क्या होता है ना कि टीचर पढ़ाते पढ़ाते ये भी बोल देते हैं कि देखो सचिन Subject है, is verb है और ए बॉय जो है ना ये ऑब्जेक्ट है। लेकिन मैं आपको बताऊं इस sentence में सचिन Subject है, ये बात बिल्कुल सही है, is verb है, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन अगर आप, आप भी ऐसा मानते हैं कि जो ये बॉय है ना, अ बॉय, ये ऑब्जेक्ट है, तो ये गलत है, ये ऑब्जेक्ट नहीं है। तो आपको अब देखो कौन से गलत फहमी से, गलत फहमी को दूर करना है कि कोई भी word जो कि वर्ब के बाद आता है, जरूरी नहीं है कि कोई भी word जो कि वर्ब के बाद आए वो ऑब्जेक्ट ही होगा, वो जरूरी नहीं है, वो ऑब्जेक्ट के अलावा कुछ और भी चीज हो सकता है। वही चीज आप आज हम जानने वाले हैं इस लेक्चर में, ठीक है। तो देखिएगा, या I am good, thank you for asking. आप लोग कैसे हैं ये बताइएगा। हाँ तो ध्यान देना, देखो हम, हम इसको जो है ना सचिन को Subject कहेंगे, क्योंकि चर्चा जिसकी sentence में जिसकी चर्चा हो रही है वो Subject होता है, ठीक है। और sentence का हमारा ये वर्ब है, ये वर्ब क्या है? वर्ब हम ऐसे word को कहते हैं जो Subject के स्थिति के बारे में बताता है या Subject के द्वारा किया गया काम के बारे में बताता है, Subject के द्वारा किया गया एक्शन या Subject के स्टेट के बारे में बात करता है। तो ये Subject के स्टेट के बारे में बात कर रहा है, तो ये वर्ब है। अब देखो ऑब्जेक्ट तभी होता है, देखो किसी भी वर्ब के बाद अगर कोई word आता है तो वो ऑब्जेक्ट तभी कहलाएगा जब Subject के द्वारा अगर कोई एक्शन किया जाएगा और उस एक्शन का रिजल्ट किसको मिलेगा, उस एक्शन का रिजल्ट जो भी word वर्ब के बाद आएगा। अगर कोई भी word जो कि वर्ब के बाद आ रहा है, अगर वो Subject के द्वारा किए गए एक्शन को अगर रिसीव करता है तो इसका मतलब है कि पक्का ये क्या है, ये ऑब्जेक्ट है, ये हंड्रेड परसेंट क्या है, ऑब्जेक्ट है। लेकिन सबसे पहली बात, यहां पर तो कोई एक्शन हुआ नहीं भाई, इज से कौन सा एक्शन हो गया, इज से कोई एक्शन नहीं हुआ। तो जब यहां पर कोई एक्शन नहीं हुआ तो भाई ये ऑब्जेक्ट रिसीव क्या करेगा, ये कुछ भी रिसीव नहीं करेगा। तो इसलिए ये जो अ बॉय है ना, ये ऑब्जेक्ट नहीं है। और कुल मिलाकर के ये कहीं ना कहीं ये बात किसके बारे में कर रहा है, देखो जो अगर ऑब्जेक्ट होगा ना तो वो वर्ब के बारे में बात करेगा, लेकिन ये ऑब्जेक्ट जो, ये जो है ना बॉय, ये ऑब्जेक्ट नहीं है क्योंकि ये वर्ब के बारे में बात नहीं कर रहा है, ये सचिन के बारे में बात कर रहा है, यानी सब्जेक्ट के बारे में बात कर रहा है। तो कोई भी वर्ड जो वर्ब के बाद आकर के वो बात किसका करे, वो किसके बारे में इंफॉर्मेशन दे, सब्जेक्ट के बारे में। तो वैसे जो वर्ड होते हैं ना वे ऑब्जेक्ट नहीं होते हैं, वे कॉम्प्लीमेंट होते हैं। क्या होते हैं, कॉम्प्लीमेंट होते हैं। तो ये जो अ बॉय आप देख रहे हो ना, ये जो बॉय आप देख रहे हो, ये ऑब्जेक्ट नहीं है, ये कॉम्प्लीमेंट है, ये कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। ये क्या है, फिर से मुझे लिखना पड़ेगा, ठीक है, मैं यहाँ लिख देता हूँ। मेरे पास देखो जो, जिस स्लाइड में मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ना, यहाँ पर हमारे पास इरेजर नहीं है, अगर कुछ गलत हो जाता है तो पूरे मिट जाता है, इसलिए इसको काट देते हैं। ये क्या है, ये कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। ये क्या है, ये कॉम्प्लीमेंट है। कॉम्प्लीमेंट का बाबू दो स्पेलिंग होता है, है ना। एक तो कॉम्प्लीमेंट का स्पेलिंग ये होता है और एक कॉम्प्लीमेंट ये होता है, ठीक है। ये दोनों होमोफोन्स हैं। कॉम्प्लीमेंट, एक कॉम्प्लीमेंट ये होता है। तो इस कॉम्प्लीमेंट का मतलब होता है पॉजिटिव रिमार्क्स, पॉजिटिव कमेंट, या फिर आ, हम कह सकते हैं प्रेज। इस कॉम्प्लीमेंट का मतलब प्रेज, प्रेज होता है। इस कॉम्प्लीमेंट का मतलब प्रेज होता है, प्रशंसा या तारीफ। लेकिन हम बात कर रहे हैं इस कॉम्प्लीमेंट का जहां पर एल के बाद ई है, ठीक है। तो इस कॉम्प्लीमेंट का मतलब क्या होता है, ये ग्रामर के टर्म में अगर बात करें तो कोई भी आ, मतलब आ, कोई भी ऐसा चीज, कोई भी ऐसा वर्ड जो किसी सब्जेक्ट के मतलब सब्जेक्ट के मीनिंग को पूरा करे, तो जो किसी की कमी को पूरा करता है उसको कॉम्प्लीमेंट बोलते हैं। कॉम्प्लीमेंट का काम होता है किसी की कमी को कंप्लीट करना, उसको पूरा करना, ठीक है। तो बात समझ में आ रही है। तो यहां पर अगर हम इसी sentence को देखो, मैं फिर से लिखता हूं, अगर मैं sentence को केवल इतना लिखूंगा कि सचिन, सचिन इज, सचिन इज, तो यहां पर आप देखोगे कि यहां पर सचिन सब्जेक्ट है और इज वर्ब है, लेकिन कहीं ना कहीं sentence अगर मैं इतना ही लिखता हूं कि सचिन इज, तो ऐसा नहीं लग रहा है कि सचिन अपना मीनिंग पूरा नहीं कर पा रहा है, सब्जेक्ट अपना मीनिंग को पूरा नहीं कर पा रहा है। पढ़ने से लग रहा है कि ये बात आधा अधूरा है, भाई ये बात आधा अधूरा है। तो आधा अधूरा क्या है, सब्जेक्ट अपने आप में आधा अधूरा है या वर्ब अपने आप में आधा अधूरा है? वर्ब अपने आप में आधा अधूरा नहीं है, वर्ब अपने जगह, वर्ब अपने जगह पे ठीक है। यहां सब्जेक्ट के बारे में हमें कंप्लीट जानकारी नहीं मिल पा रहा है। सचिन इज, सचिन है, भाई सचिन क्या है ये तो बता दो ना, ठीक है। वो लप्पू सा सचिन नहीं, यहाँ मैं एग्जाम्पल भी लिया हूँ, ठीक है, वो लप्पू सा सचिन नहीं। तो ध्यान दीजिएगा, तो यहां पर जैसे ही हमने लिखा कि सचिन इज अ बॉय, जैसे हमने लिखा सचिन इज अ बॉय, Sachin is a boy. तो ये जो चीज हमने लिखा ना, तो एक बात मुझे बोलना कि ये किसी न किसी की कमी को पूरा किया, कहीं पर कोई चीज, अ, किसी चीज की कमी हो रही थी और उस कमी को इसने पूरा किया। तो कमी को किसने पूरा किया? ये अ बॉय ने कमी को पूरा किया। भाई किसके कमी को पूरा किया? ये वर्ब is के कमी को पूरा किया या फिर सचिन के कमी को पूरा किया? मतलब ये जो Subject है Subject के कमी को पूरा किया, यानी ये Subject का जो मीनिंग आधा अधूरा हमें मिल रहा था ये उसके मीनिंग को पूरा किया, ठीक है। तो कोई भी चीज जो किसी को पूरा करने का काम करे, किसी चीज को कंप्लीट करने का काम करे, उसे कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। तो ये जो अ बॉय आप देख रहे हो ना, ये कॉम्प्लीमेंट है। ये क्या है? ये कॉम्प्लीमेंट है, C O M P L E। ध्यान देना, जब एल आई लिखते हैं तो वो प्रेज प्रशंसा वाला कॉम्प्लीमेंट होता है। कॉम्प्लीमेंट है, ये कॉम्प्लीमेंट है। पहली चीज तो क्या है, कॉम्प्लीमेंट है। दूसरी बात, ये किसके कमी को पूरा कर रहा है? तो सर ये Subject के कमी को पूरा कर रहा है, और अगर Subject के कमी को पूरा कर रहा है तो हम इसको क्या बोलेंगे? हम इसको बोलेंगे Subject Complement. इसको हम क्या बोलेंगे? Subject Complement. तो ये जो चीज आप यहाँ पर देख रहे हो, जो ये आप अ बॉय देख रहे हो, ये जो आप अ बॉय देख रहे हो, ये जो अ बॉय है ना, ये ऑब्जेक्ट नहीं है, ये क्या है? ये Subject Complement है, क्योंकि Subject के कमी को पूरा कर रहा है। बात समझ में आ रही है? तो सबसे पहले अपने माइंड से ये बात आप हटा लीजिए कि कोई भी word जो कि वर्ब के बाद आता है वो ऑब्जेक्ट होता है। ये बात बचपन में ठीक था, क्योंकि बचपन में ज्यादा अगर हम ये सारे चीज पे बात करते हैं, ये कॉम्प्लीमेंट है, ये मॉडिफायर है, ये फला है, ये फला है, तो उस समय और भी नहीं समझ पाते आप। लेकिन अब चीजों को चूंकि हम लोग एनालाइज कर रहे हैं तो हमें इन सारी चीजों को डिटेल में जानना पड़ेगा और टेक्निकली सीखना पड़ेगा, रटने का कोई जरूरत नहीं है। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर देखो सचिन Subject है, is verb है, और इस वर्ब के बाद जो, अ, जो word आ रहा है अ बॉय, ये जो है ये ऑब्जेक्ट नहीं है, ये Subject Complement है, ठीक है। हाँ, ये Subject का ही रेफरेंस है, ये Subject का ही रेफरेंस है, Subject के ही, अ, मीनिंग को पूरा कर रहा है, तो इसलिए ये Subject Complement है, ठीक है। मैं फिर से एक sentence लिखता हूं जहां पर मैं अ बॉय ही लिखूंगा, मैं आपको जहां पर मैं अ बॉय ही लिखूंगा, तो फिर मुझे बताना कि वो Subject है, वो कॉम्प्लीमेंट है या फिर वो ऑब्जेक्ट है, ठीक है। जैसे मैं एक एग्जांपल लिख रहा हूं, जैसे मैंने एक एग्जांपल लिखा, मैंने एक एग्जांपल लिखा Sachin, Sachin helped, Sachin helped a boy, Sachin helped a boy. अब देखो ध्यान देना, Subject कौन है जी? Subject है सचिन, और हेल्प्ड क्या है? ये वर्ब है। और आप मुझे बताना फटाफट, यहां जो सब-, सचिन है ये Subject है, हेल्प्ड वर्ब है, और ये जो अ बॉय लिखा हुआ है ये क्या है? ये ऑब्जेक्ट है या Subject Complement है? जितने भी लोग लाइव जुड़े हुए हैं फटाफट बताइएगा। हेल्प्ड के बाद जो अ बॉय लिखा हुआ है ये क्या है? ये ऑब्जेक्ट है या Subject Complement है? ये बात आप लोग फटाफट बताइएगा। थोड़ा सा अपना भी दिमाग चलाओ। हाँ चलिए, I am waiting for your answer. Okay, तो ध्यान देना, इससे पहले वाला जो sentence था कि सचिन इज अ बॉय, वहां पर जो वर्ब था ना वो इज था, और इज से कोई एक्शन का पता नहीं चलता है। इज किसी एक्शन के बारे में बात नहीं करता है, यहां पर एक्शन हो रहा है। तो एक्शन किसने किया भाई? सचिन ने किया। कौन सा एक्शन किया? हेल्प करने का। और वो हेल्प किसको रिसीव हुआ? अ बॉय को, इस लड़के को हेल्प रिसीव हुआ। बात समझ में आ रही है? तो अगर यहां पर, अगर यहां पर इस word, वर्ब के बाद अगर कोई, आ, कोई भी word आता है, अगर वो वर्ब का रिसीवर हो, अगर वो रिसीवर हो, किसका रिसीवर हो? वर्ब का रिसीवर हो, receiver, receiver of verb, receiver of verb. अगर कोई भी word, अगर कोई भी word जो कि वर्ब के बाद आता है और अगर वो वर्ब का रिसीवर हो, यानी जो भी एक्शन हुआ उसका रिजल्ट, उसके एक्शन को वो रिसीव कर रहा हो, तो समझ लेना कि वो जो चीज है ना वो क्या है, वो ऑब्जेक्ट है। वो क्या है? वो ऑब्जेक्ट है। तो भाई हेल्प किसने किया? सचिन ने। तो एक एक्शन हुआ हेल्प करने का, और जो हेल्प करने का जो एक्शन हुआ उसका रिजल्ट किसको रिसीव हुआ? ये बॉय को रिसीव हुआ। यानी कि यहां पर जो word आ रहा है ना, ये एक्शन को रिसीव कर रहा है, ये एक्शन को क्या कर रहा है? रिसीव कर रहा है। तो हम ऑब्जेक्ट उसी को कहते हैं जो वर्ब के एक्शन को रिसीव करता है। जो वर्ब को, जो वर्ब के एक्शन को करता है वो जनरली क्या होता है? Subject होता है या डूअर होता है। लेकिन जो वर्ब के एक्शन को रिसीव करे ना, उसको हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। तो यहां पर जो, अ, अ बॉय है, ये कहीं से भी सचिन का मीनिंग नहीं बता रहा है। ये हम सचिन को नहीं बोल रहे कि सचिन एक लड़का है, ठीक है, ये किसी और लड़के की बात हो रही है जिसने एक्शन को रिसीव किया है। तो ये एक्चुअली में एक्शन को रिसीव कर रहा है, तो बॉय क्या है? ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है, ये ऑब्जेक्ट है। तो इतना चीज जान लेना कि अगर कोई भी word वर्ब के बाद आता है तो वो ऑब्जेक्ट तभी कहलाएगा जब वो एक्शन को रिसीव करेगा। अगर एक्शन को रिसीव नहीं कर रहा है, बल्कि वो किसी दूसरे word को मॉडिफाई कर रहा है या फिर Subject को, Subject के मीनिंग को पूरा कर रहा है, तो वो Complement होगा। बात समझ में आ रही है? यहां तक कोई दिक्कत नहीं, समझ में आ गया किसी को कोई दिक्कत नहीं है? चलिए भाई बहुत बढ़िया, आगे ध्यान दीजिएगा। लेकिन देखो वर्ब अगर आता है तो वर्ब अपने बाद ऑब्जेक्ट लेगा कि नहीं लेगा, ये चीज भी हमें चेक करना पड़ेगा, ठीक है। जैसे हमने, हमने, अ, यहां पर कुछ एग्जाम, देखो यहां पर मैं कुछ एग्जाम्पल लिख रहा हूं। पहला एग्जाम्पल हमने लिखा, पहला एग्जाम्पल हमने लिखा और, अ, ये एग्जाम्पल है, हाँ, जैसे हमने एग्जाम्पल में लिखा मोहन, हाँ, मोहन मोहन ईट्स, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल हमने लिखा, दूसरा एग्जाम्पल हमने लिखा, जैसे हमने लिखा, अ, रोहित, रोहित हेल्प्स, रोहित हेल्प्स। और तीसरा हमने एग्जाम्पल लिखा शी डाइड, शी डाइड, ठीक है, शी डाइड। अब देखो यहां पर मोहन Subject है और इट्स वर्ब है, रोहित Subject है और हेल्प्स जो है ये वर्ब है, शी Subject है और डाइड जो है ये वर्ब है, ठीक है। इसके बाद मैं ऑब्जेक्ट का जगह खाली रखता हूं, ऑब्जेक्ट का जगह खाली रखता हूं। आपको ये पता करना है, आपको देखो पता क्या करना है, आपको पता करना है कि जो मैंने ऑब्जेक्ट, देखो सभी जगह Subject और वर्ब मैंने दिया है, आपको ये बताना है कि क्या ये वर्ब अपने बाद ऑब्जेक्ट लेगा, क्या ये जो वर्ब ईट है ये अपने बाद ऑब्जेक्ट लेगा, क्या इसके एक्शन को कोई रिसीव कर सकता है। देखो हेल्प भी एक एक्शन है, क्या इसको कोई रिसीव, कोई इसको, कोई ऑब्जेक्ट इसको रिसीव कर सकता है, क्या इस एक्शन को कोई ऑब्जेक्ट रिसीव कर सकता है, तो ये आपको बताना है। तो इसका मतलब है कि ये Sentences में जो भी वर्ब है, क्या ये सारे वर्ब्स अपने बाद ऑब्जेक्ट्स लेंगे, ये आपको पता करना है कि ऑब्जेक्ट्स लेंगे कि नहीं लेंगे, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, object is different person, hmm, object is यहां पर डिफरेंट पर्सन है, ठीक है। चलिए, तो यहां पर, अ, a boy affected by action should be object, बिल्कुल। तो जो वर्ब के जो एक्शन होता है ना, उससे जो अफेक्टेड होता है वही क्या होता है, वही ऑब्जेक्ट होता है। तो देखो यहाँ पर जो भी मोहन के द्वारा एक एक्शन किया जा रहा है, और ये कौन सा एक्शन है, खाने का। रोहित के द्वारा एक एक्शन हो रहा है हेल्प करने का, और शी के द्वारा एक एक्शन हो रहा है, ठीक है, डाई होने का, ठीक है, मरने का। तो मुझे ये बताना है कि कौन यहाँ पर क्या कोई word आ करके इसके एक्शन को रिसीव कर सकता है, क्या इसके एक्शन से अफेक्ट हो सकता है। तो अगर कोई भी word आकर के इस, इस वर्ब में जो भी एक्शन है इसको रिसीव कर सकता है, तो इसका मतलब है कि यहाँ पर ऑब्जेक्ट आएगा, और अगर इसके एक्शन को रिसीव नहीं कर सकता है तो इसका मतलब इसके बाद ऑब्जेक्ट नहीं आएगा। तो चलिए इसी के बारे में हम बात करते हैं, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा यहाँ पर देखो, अब हमें कैसे पता चलेगा, देखो मैं सबसे अच्छा ट्रिक बताता हूं, मैं आपको सबसे अच्छा ट्रिक बताता हूं, और इस ट्रिक का अगर आपने इस्तेमाल किया तो कभी भी आप डिसाइड कर लोगे बहुत आसानी से कि कौन सा वर्ब अपने बाद ऑब्जेक्ट ले सकता है और कौन सा वर्ब अपने बाद ऑब्जेक्ट नहीं ले सकता है। पहला चीज तो आप ये डिसाइड कर लोगे। दूसरा आप ये डिसाइड कर पाओगे कि अगर कोई word किसी वर्ब के बाद आ रहा है तो वो ऑब्जेक्ट है या फिर कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा, इसके लिए आपको बस दो क्वेश्चन करना है। कभी भी किसी sentence में पता करना हो कि ऑब्जेक्ट है कि नहीं है या ऑब्जेक्ट लग सकता है कि नहीं लग सकता है, आपको बस दो क्वेश्चन करना है। और ये दो क्वेश्चन क्या है? पहला क्वेश्चन आपको करना है व्हाट का, और दूसरा क्वेश्चन आपको करना है होम का। पहला क्वेश्चन करना है व्हाट का, दूसरा क्वेश्चन करना है होम का। अगर ये दोनों में से कोई भी क्वेश्चन का रिप्लाई आ जाए, अगर ये दोनों में से कोई भी क्वेश्चन का रिप्लाई आ जाए तो समझ लेना कि वहां पर ऑब्जेक्ट लगेगा, वो ऑब्जेक्ट ले सकता है, ठीक है। बात समझ में आ रही है? व्हाट मतलब क्या और हुम का मतलब किसे या किसको। अब ध्यान दीजिएगा, हम लोग सवाल करेंगे इस वर्ब पे, मोहन खाता है, क्वेश्चन करो कि मोहन क्या खाता है, तो यहां पर क्या का रिप्लाई मिल जाएगा। जैसे हमने लिख दिया मैंगोज, मोहन है ये क्या खाता है, मोहन मैंगोज खाता है, ठीक है, मोहन मैंगोज खाता है। बात समझ में आ रही है? जैसे हमने बोला क्या, तो क्या का आंसर हमें मिल गया, मतलब ये एक्शन यहां पर रिसीव हो पा रहा है, तो इसका मतलब है कि मैंगोज क्या है, ऑब्जेक्ट है। उसके बाद रोहित हेल्प करता है, क्वेश्चन करो क्या हेल्प करता है, क्या हेल्प करता है, इसका जवाब तो नहीं मिलेगा, लेकिन रोहित किसको हेल्प करता है, रोहित किसे हेल्प करता है या किसको हेल्प करता है, तो इसका जवाब मिल रहा है। तो जैसे हमने यहां पर लिख दिया मोहित, रोहित मोहित को हेल्प करता है, तो यहां पर देखो हेल्प किया किसने, रोहित ने, इस एक्शन को रिसीव किसने किया, मोहित ने किया, तो मोहित ये ऑब्जेक्ट हो गया। अब देखो यहां पर जो एक्शन हो रहा है वो डाई होने का, मरने का एक्शन हो रहा है। अब मुझे बताओ वह मर गई, क्वेश्चन करो क्या मर गई, <laughs> कोई सेंस कर रहा है? कोई सेंस नहीं कर रहा है। वो मर गई, वह किसको मर गई? तो भाई यहां पर इस वर्ब पे दोनों में से किसी भी क्वेश्चन word का रिप्लाई नहीं मिल रहा है, ना तो व्हाट का मिल रहा है और ना ही होम का मिल रहा है। तो जब दोनों में से किसी का भी रिप्लाई नहीं मिल रहा है तो इसका मतलब है कि ये जो वर्ब डाई है ना, ये अपने बाद ऑब्जेक्ट नहीं लेगा, ये अपने बाद ऑब्जेक्ट लेगा ही नहीं। मतलब ये इतना ही में sentence क्या है, पूरा कंप्लीट है। She died, इतना ही में ये sentence कंप्लीट है, इसके बाद कोई ऑब्जेक्ट देने का जरूरत नहीं है। बात समझ में आ रही? तो पहली बात तो ये समझ गए। दूसरी बात ये समझ लीजिए कि जो वर्ब अपने बाद ऑब्जेक्ट ले सकता है, फिर से सुनो, जो वर्ब अपने बाद ऑब्जेक्ट ले सकता है वैसे वर्ब को हम ट्रांजिटिव वर्ब बोलते हैं। तो ईट जो है ये ट्रांजिटिव वर्ब है।
अच्छा, हेल्प भी अपने बाद ऑब्जेक्ट ले लिया, इसका मतलब ये भी ट्रांजिटिव वर्ब है। अच्छा, क्या ये अपने बाद ऑब्जेक्ट लिया? क्या डाइड अपने बाद ऑब्जेक्ट लिया? डाइड अपने बाद ऑब्जेक्ट नहीं ले पा रहा। जो अपने बाद ऑब्जेक्ट नहीं ले पाता है ना, वैसे वर्ब को हम इनट्रांजिटिव वर्ब बोलते हैं। तो डाइड एक तरह से क्या है? इनट्रांजिटिव वर्ब है। डाइड एक तरह से क्या है? ये इनट्रांजिटिव वर्ब है, ठीक है। ये third complement, fourth complement, sixth complement कहाँ कहाँ से आप लोग पढ़ लेते हैं, बड़ा अजीब अजीब तरह की चीज़। ये थर्ड कॉम्प्लीमेंट क्या होता है? अच्छा, वो आप पिछले वाले एग्जाम्पल की बात कर रहे हैं क्या? ओके, तो यहाँ पर ये ऑब्जेक्ट नहीं ले रहा है, तो ईट एक ट्रांजिटिव वर्ब है, उसके बाद हेल्प भी एक ट्रांजिटिव वर्ब है, और डाइड ट्रांजिटिव नहीं है, डाइड इनट्रांजिटिव वर्ब है। तो जो ऑब्जेक्ट ले सकता है वो ट्रांजिटिव वर्ब, और जो ऑब्जेक्ट नहीं ले सकता है उसे हम इनट्रांजिटिव वर्ब बोलते हैं। बात समझ में आ रही है? देखो मैं ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव का स्पेलिंग भी लिख देता हूँ। देखो T R A N S I T I V E transitive, और एक होता है intransitive, I N T R A N, intransitive verb. तो ट्रांजिटिव वर्ब अपने बाद ऑब्जेक्ट लेता है, इंट्रांजिटिव वर्ब अपने बाद ऑब्जेक्ट नहीं लेता है, ठीक है। तो अभी मैं यहाँ पर कुछ वर्ब लिखता हूँ और आपको बताना है कि इसमें से कौन सा वर्ब ट्रांजिटिव है और कौन सा वर्ब इंट्रांजिटिव है। ट्रांजिटिव और इंट्रांजिटिव को समझना बहुत जरूरी है, तभी आप समझ पाओगे कि हम आ, किसी वर्ब के बाद यानी किसी Predicate में और कौन-कौन सा चीज़ आ सकता है। किसी भी Predicate में कम से कम एक चीज़ आता है और वो होता है वर्ब, लेकिन इसके अलावा और क्या-क्या आ सकता है इसके लिए आपको ये पता होना चाहिए सबसे पहले कि ट्रांजिटिव वर्ब हम किसको बोलते हैं और इंट्रांजिटिव वर्ब हम किसको बोलते हैं। बात समझ में आ रही है? ठीक है, चलिए तो मैं यहाँ पर कुछ वर्ब्स लिखता हूँ, बताइएगा इसमें ट्रांजिटिव कौन है और इंट्रांजिटिव कौन है। जैसे हमने यहाँ पर लिखा, जैसे हमने लिखा दे लाफ, हमने लिखा दे लाफ, दे लाफ, ठीक है, एक sentence हमने लिखा दे लाफ। उसके बाद हमने लिखा, हाँ, हम्म, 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 जैसे फिर हमने लिखा दे आर, दे आर, ठीक है। चलो दो ही sentence में लेता हूँ, दो ही sentence में लेता हूँ, ये दोनों sentence में मुझे बताना, ठीक है, ये दोनों sentence में बताना। देखो दे क्या है, Subject है, दे क्या है, ये Subject है, और लाफ क्या है, ये वर्ब है, आर क्या है, ये वर्ब है। अब मुझे बताइएगा ये दोनों sentence में से वर्ब क्या है, ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है? लाफ क्या है, ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है? आर क्या है, ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है? ये आप मुझे बताओगे।
हम्म सर मैंने हैपनिंग वाला रेफरेंस सही है। हम्म बात नहीं समझ में आई आपका, ठीक है। अच्छा, हैपनिंग वाला वर्ब हमेशा इंट्रांजिटिव होता है, ऐसा कहाँ पढ़ लिया आप? हाँ चलिए बताइए, इसमें जो sentence, पहला sentence है, इसमें वर्ब जो हमारा है ये लाफ है, लाफ ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है? अभी अभी मैंने आपको आ, पता करने के लिए बताया कि कैसे आइडेंटिफाई करें कि वह ट्रांजिटिव है या इंट्रांजिटिव है। इसके लिए भाई ये क्वेश्चन करो ना आप, आप व्हाट का क्वेश्चन कर लो या आप होम का क्वेश्चन कर लो, ठीक है। ये दोनों में से अगर किसी का भी जवाब आएगा तो मतलब है कि वो ट्रांजिटिव है, जवाब नहीं आता दोनों में से किसी से भी तो वो इंट्रांजिटिव है, ठीक है। तो लाफ, अब देखो वही लोग हंसते हैं, वह लोग क्या हंसते हैं, वह लोग किसको हंसते हैं, दोनों में से किसी का भी जवाब नहीं आ रहा है। मतलब ये जो है ना, ये जो है लाफ, ये इंट्रांजिटिव वर्ब है, ये इंट्रांजिटिव वर्ब है, ठीक है, इंट्रांजिटिव वर्ब है, ठीक है। अब मुझे इसका बताना, आर वे लोग हैं तो वे लोग क्या है, लेकिन क्या भी जब आएंगे ना तो वर्ब का मीनिंग नहीं देगा। मैंने क्या बोला कि ये जो वाट और हुम है ना, ये किसका जवाब देना चाहिए, ये वर्ब का जवाब देना चाहिए। ये किसका रिप्लाई होना चाहिए, वर्ब का रिप्लाई होना चाहिए। अगर यहां पर अगर वाट अगर बैठ भी जाएगा कि वे लोग हैं, वे लोग क्या हैं, जैसे हमने बोल दिया कि वे लोग डॉक्टर्स हैं, हमने बोल दिया कि वे लोग डॉक्टर्स हैं, वे लोग इंजीनियर्स हैं, तो वो वर्ब का जवाब नहीं देगा, वो Subject का जवाब देगा। तो मैंने क्या बोला कि ये सारे क्वेश्चन word किसका जवाब देना चाहिए, वर्ब का जवाब देना चाहिए, तभी वो ऑब्जेक्ट होगा। बात समझ में आ रही है? तो इसका मतलब है कि ये भी अपने बात जवाब नहीं दे पा रहा है, अगर दे भी रहा है व्हाट से तो ये Subject का दे रहा है, वर्ब का जवाब नहीं दे रहा है। तो इसका मतलब है कि आर भी जो है ना, ये आर भी जो आप देख रहे हो, ये इंट्रांजिटिव वर्ब है। ये क्या है, ये इंट्रांजिटिव वर्ब है। बात समझ में आ रही है? दोनों इंट्रांजिटिव वर्ब है, दोनों इंट्रांजिटिव वर्ब है। बात समझ में आ रही है? लेकिन हाँ, अब देखो sentence को कम से कम Subject और Predicate चाहिए होता है, किसी भी sentence को Subject और Predicate चाहिए होता है। तो Predicate में जो इसेंशियल पार्ट होता है वो वर्ब होता है, तो Subject भी और वर्ब भी। अब मुझे ये बताना, पहला sentence जब हम पढ़ रहे हैं इसमें दो ही चीज है, Subject है और वर्ब है, इसके अलावा वर्ब है। Predicate में क्या वर्ब है। पढ़कर के sentence कंप्लीट, पढ़कर के sentence पूरा लग रहा है या फिर अधूरा लग रहा है? तो पढ़ने से लग रहा है कि sentence कंप्लीट है, इसके बाद और कुछ देने का जरूरत नहीं है। तो मतलब यह है कि ये sentence अपने आप में कंप्लीट है, ये sentence अपने आप में क्या है, कंप्लीट है, ये sentence अपने आप में कंप्लीट है। लेकिन दूसरा sentence में भी देखो Subject भी है और वर्ब भी है, लेकिन पढ़ने से लग रहा है कि ये sentence पूरा है। क्या आपको पढ़ने से सेटिस्फैक्शन मिल रहा है कि ये पूरा मीनिंग दे पा रहा है या इसका मीनिंग आधा अधूरा है, मुझे बताइए आप। तो इसको पढ़ करके लग रहा है कि इसका मीनिंग पूरा नहीं है, इसका मीनिंग पूरा नहीं है। भाई इंट्रांजिटिव वर्ब तो है, इंट्रांजिटिव वर्ब तो यहां पर भी है, लेकिन ये अपने मीनिंग को पूरा कर दिया। इंट्रांजिटिव वर्ब यहां पर भी है और इंट्रांजिटिव वर्ब अपने बाद ऑब्जेक्ट नहीं लेता है और बिना ऑब्जेक्ट के ही अपने मीनिंग को क्या कर देता है, पूरा कर देता है, कंप्लीट कर देता है। लेकिन यहां पर भी इंट्रांजिटिव वर्ब है और ऑब्जेक्ट भी इसके बाद नहीं है, लेकिन फिर भी ये अपने मीनिंग को पूरा नहीं कर पा रहा है। पता है क्यों नहीं कर पा रहा है? क्योंकि वर्ब का मीनिंग तो कंप्लीट है लेकिन सब्जेक्ट का मीनिंग कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, इसलिए अधूरा लग रहा है। बात समझ में आ रही है? तो केवल वर्ब से यहां पर Predicate कंप्लीट नहीं हो रहा है, यहां पर Predicate केवल वर्ब से ही कंप्लीट हो गया, लेकिन यहां केवल वर्ब से Predicate कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, यहां पर कुछ लगाना पड़ेगा। यहां पर कोई एडजेक्टिव लगा दो, कोई नाउन लगा दो, कोई प्रोनाउन लगा दो, कुछ भी लगाओ तभी ये अपने मीनिंग को पूरा कर पाएगा। ठीक है, तो जैसे हमने यहां पर लिख दिया कि they are, हमने यहां पर लिख दिया कि they are doctors, they are doctors, जो भी लिख सकते हो आप, they are happy, they are ready, they are doctors, they are engineers, कुछ भी लिखो। अब देखो ना, ये डॉक्टर्स हम किसको बोल रहे हैं? ये जो डॉक्टर्स हमने लिखा, ये आर का मीनिंग दे रहा है या दे का मीनिंग दे रहा है? ये दे का मीनिंग दे रहा है। हम लोग वे लोगों को डॉक्टर कह रहे हैं, तो ये दे के यानी सब्जेक्ट के मीनिंग को पूरा किया। तो ये इंट्रांजिटिव वर्ब तो है, is, am, are, was, were या कुछ और भी लिंकिंग वर्ब है जिसको हम लिंकिंग वर्ब जिसको हम कॉपुला वर्ब भी कहते हैं। तो ऐसे वर्ब्स के बाद क्या आते हैं? ऐसे वर्ब्स के बाद Complement आते हैं, ऑब्जेक्ट नहीं आते हैं। और ये क्या करते हैं? और ऐसे वर्ब्स जो होते हैं ये Complement को सब्जेक्ट से जोड़ने का काम करते हैं। तो इंट्रांजिटिव वर्ब तो है, जैसे देखो is, am, are, was, were, ये सारा इंट्रांजिटिव है, लेकिन ये सारा इंट्रांजिटिव ऑफ Incomplete Predication है। इंट्रांजिटिव, देखो इंट्रांजिटिव भी दो तरह के हो गया, एक हो गया intransitive verbs of complete predication और एक हो गया intransitive verbs of incomplete predication. तो यहां पर लाफ जो है ना, ये इंट्रांजिटिव वर्ब है, लेकिन ये अपने आप में ही Predicate को कंप्लीट कर दिया। लेकिन देखो आर भी इंट्रांजिटिव वर्ब है, लेकिन ये अपने Predicate को कंप्लीट नहीं कर पा रहा है, इसके साथ कोई ना कोई Complement देना पड़ रहा है तभी ये Predicate को कंप्लीट कर पा रहा है, तभी ये Predicate को कंप्लीट कर पा रहा है जब हम इसके साथ क्या कर रहे हैं, Complement दे रहे हैं। तो बात समझ में आ रही है? तो यहां पर इन दो एग्जाम्पल से मैं आपको यह सिखाना चाहता था कि इंट्रांजिटिव वर्ब्स दो तरह के होता है। एक इंट्रांजिटिव वर्ब्स वैसा होता है जिसको ना तो कोई Complement चाहिए और ना ही कोई उसको अपने बाद ऑब्जेक्ट चाहिए, वो अपने आप में Predicate को कंप्लीट कर देता है। लेकिन कुछ इंट्रांजिटिव वर्ब्स ऐसा होते, ऐसे होते हैं जिसको अपने बाद Complement देना ही पड़ेगा तभी वो पूरे sentence को मीनिंग को पूरा कर पाएगा। तो इसलिए इसको बोलते हैं intransitive verbs of incomplete predication. समझ में आ गया? किसी को कोई दिक्कत नहीं है? हाँ, चलिए बहुत बढ़िया। आप देखो चीजों को थोड़ा थोड़ा धीरे धीरे आगे बढ़ाते हैं, ध्यान दीजिएगा। जैसे हमने यहां पर एक एग्जाम्पल लिया, हमने एग्जाम्पल लिया कि जॉन स्पीक्स, जॉन बनेगा डॉन ना, जॉन स्पीक्स। तो sentence में कम से कम दो चीज होता है, Subject और वर्ब। तो जॉन यहां पर Subject है और स्पीक्स जो है ना ये Predicate है, और Predicate का सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट क्या होता है, वर्ब होता है, ठीक है। अब आप मुझे बताओगे जो यहां पर लिखा हुआ है कि जॉन स्पीक्स, तो मुझे ये बताओ कि ये स्पीक्स कैसा वर्ब है, स्पीक ट्रांजिटिव वर्ब है या इनट्रांजिटिव वर्ब है। अब सिंपल सी बात है भाई, क्या लग रहा है पढ़ने से कि ये sentence का मीनिंग पूरा हो पा रहा है? हमारे अंदर ऐसा भी चाहत है जानने का, भाई जॉन बोलता है, भाई क्या बोलता है ये तो बता दो ना, जॉन क्या बोलता है। तो कहीं ना कहीं यहाँ क्या का जवाब आना चाहिए। तो इसलिए अगर क्या का जवाब मांग रहे थे उसका मतलब है कि ये जो स्पीक है ना ये ट्रांजिटिव वर्ब है, ये ट्रांजिटिव वर्ब है। स्पीक क्या है, ट्रांजिटिव वर्ब है। और ट्रांजिटिव वर्ब का मीनिंग तब पूरा हो पाता है जब हम इसके बाद क्या करते हैं, ट्रांजिटिव वर्ब को अपने बाद क्या चाहिए, ट्रांजिटिव वर्ब को अपने बाद Object चाहिए, ट्रांजिटिव वर्ब को अपने बाद Object चाहिए, इसके बाद Object हम देंगे ना तभी इसका मीनिंग पूरा हो पाएगा। बात समझ में आ रही है? तभी इसका मीनिंग पूरा हो पाएगा, क्योंकि ट्रांजिटिव वर्ब को बिना Object का आप कुछ नहीं कर सकते हो। तो इतना जान लीजिएगा कि किसी भी sentence में आपको Subject मिल जाएगा और Predicate में क्या मिलेगा, वर्ब मिलेगा। तो Predicate में कम से कम वर्ब मिलेगा। अच्छा, Predicate में उसके अलावा और क्या मिल सकता है? Predicate में वर्ब के अलावा आपको और क्या मिल सकता है? आपको Object मिल सकता है। और क्या मिल सकता है Predicate में आपको क्या मिल सकता है? Predicate में आपको Object मिल सकता है वर्ब के अलावे। और क्या मिल सकता है आपको? इसके अलावे आपको Predicate में Complement मिल सकता है, जो अभी मैंने आपको बताया कि वर्ब में देखो Predicate में, Predicate का जो सबसे छोटा पार्ट होता है ना वो वर्ब होता है। इसके अलावे Predicate अगर बड़ा हो जाए तो Predicate बड़ा कैसे होता है, उसमें और क्या क्या एलिमेंट होते हैं? उसमें Object आ सकता है, उसमें Complement आ सकता है, और उसमें तीसरा कोई चीज जो अगर होगा तो ये क्या होगा, मॉडिफायर होगा, या तो कोई मॉडिफायर आएगा, ठीक है, मॉडिफायर्स आएगा। अब देखो मॉडिफायर्स में क्या आते हैं, मॉडिफायर्स में जनरली एडवर्ब्स आते हैं। मॉडिफायर में कौन आते हैं? मॉडिफायर में एडवर्ब्स आते हैं। बात समझ में आ रही है? तो Subject में क्या क्या आ सकता है ये चीज मैंने आपको पिछले क्लास में बता दिया था, लेकिन आज के क्लास में हम जानना ये चाहते हैं कि Predicate में सर कम से कम तो वर्ब होता है, ये बात हमें पता है, और इसके बिना Predicate हो ही नहीं सकता है। लेकिन वर्ब के अलावा अगर Predicate को अगर बड़ा होना रहे तो Predicate बड़ा कैसे होता है, उसमें और क्या क्या चीज होता है? उसमें इसके अलावा Object मिल सकता है, इसके अलावा Complement मिल सकता है, या इसके अलावा मॉडिफायर्स मिल सकता है। मॉडिफायर्स में एडवर्ब्स, एडजेक्टिव्स वगैरह आते हैं। बात समझ में आ गई? तो देखो कैसे मैं इसको एग्जाम्पल को थोड़ा एक्सपैंड करके आपको बताऊंगा।
देखो जैसे यहां पर क्या है, जॉन Subject है, स्पीक्स हमारा ट्रांजिटिव वर्ब है, ट्रांजिटिव वर्ब अपने बाद क्या करता है, ऑब्जेक्ट लेता है, ठीक है, तो ये ऑब्जेक्ट है। तो Predicate अब हमारा क्या हो गया, Predicate अब हमारा दो word का हो गया, Predicate अब हमारा दो word का हो गया, जिसमें एक वर्ब है और एक ऑब्जेक्ट है, जॉन स्पीक्स इंग्लिश, ठीक है। अच्छा, Predicate और बड़ा हो सकता है क्या? जी बिल्कुल, Predicate और बड़ा हो सकता है। देखो Predicate और बड़ा हो सकता है, कैसे? जॉन जो है ये Subject है, ये Subject है, ये जो सारा चीज है ना, Subject के अलावा जो सारा चीज है ना, ये Predicate है। Subject को छोड़ दो तो जितने भी चीज जो बचते हैं ना, ये सारे Predicate होते हैं। तो ये सारे Predicate हो गए। तो Predicate में इस बार क्या-क्या चीज आ गया, तो एक तो आ गया वर्ब जो कि ट्रांजिटिव वर्ब है, एक है ऑब्जेक्ट, और फ्लुएंटली क्या है, फ्लुएंटली मॉडिफाई कर रहा है। फ्लुएंटली किसको मॉडिफाई कर रहा है, वर्ब को मॉडिफाई कर रहा है, ये स्पीक को मॉडिफाई कर रहा है, ठीक है, तो ये एडवर्ब है। अच्छा, एवरीवेयर, एवरीवेयर, एवरी टाइम, तो John speaks English fluently everywhere every time. एक बात मैं आपको बता देता हूं, सुन लो पहले, जो भी word हाउ का जवाब दे, जो भी word व्हेन का जवाब दे, जो भी word वेयर का जवाब दे, ठीक है, इसके अलावा जो भी word वाई का जवाब दे, ये सारा क्या होता है, ये सारा एडवर्ब होता है। ये सारा क्या होता है, ये सारे एडवर्ब्स होते हैं। और एडवर्ब्स को हम क्या कहते हैं, मॉडिफायर्स कहते हैं। एडवर्ब्स को हम क्या कहते हैं, मॉडिफायर्स कहते हैं। बात समझ में आ रही है? तो ये जो फ्लुएंटली है ना, ये किसका जवाब दे रहा है, ये हाउ का जवाब दे रहा है कि जॉन इंग्लिश बोलता है। कैसे बोलता है भाई, फ्लुएंटली बोलता है। भाई जॉन कहाँ इंग्लिश बोलता है, वेयर का जवाब देखो कहाँ बोलता है, हर जगह बोलता है, एवरीवेयर बोलता है, तो ये वेयर का जवाब है, ये वेयर का जवाब है। जॉन इंग्लिश कब बोलता है, व्हेन का जवाब में, तो हर समय बोलता है वो, एवरी टाइम बोलता है, ठीक है। तो ये किसका जवाब हो गया, ये व्हेन का जवाब हो गया। तो जो भी word sentence में जो हाउ का जवाब दे, वेयर का जवाब दे, व्हेन का जवाब दे, वाई का जवाब दे, ये सारे एडवर्ब्स होते हैं और एडवर्ब्स मॉडिफायर्स कहलाते हैं। बात समझ में आ रही है? तो किसी भी sentence में Subject तो कम से कम नाउन या नाउन इक्विवेलेंट होगा, जो पिछले क्लास में हम लोग पढ़ चुके हैं। हालांकि Subject का भी एक्सपेंशन होता है, ये सारा पिछले क्लास में पढ़े हैं। आज हम लोग Predicate का एक्सपेंशन कर रहे हैं। तो Predicate जब बड़ा होता है, ठीक है, Predicate हाँ, कार्टून हम भी देखते हैं, कार्टून का बड़ा आशिक है। कार्टून में सबसे ज़्यादा मैं देखता हूँ ऑगी एंड कॉकरोचेस, ठीक है, कभी भी फुर्सत में देखते हैं, बड़ा मज़ा आता है कार्टून देखने में। हाँ, बात समझ में आ रही है? देखो आप मुझे ये बताना कि बुक टू जो है ना, Wren And Martin का जो बुक टू है ना, वो वही लोग समझ सकता है जिसका दिमाग थोड़ा ठीक चलता है, है ना, और जो ग्रामर को गहराई से सीखना चाहता है, जिसे रटा रटाया चीज़ पढ़ना है ना, वैसे उस उनके लिए बुक टू नहीं है, ठीक है। यूट्यूब में बहुत सारे चैनल मिल जाएंगे आपको, पाँच मिनट में टेन सिखाने वाला, दो मिनट में आपको वॉइस सिखा देंगे, आप दस मिनट में आपको प्रेपोजिशन सिखा देंगे, तो बहुत सारे चैनल मिलेंगे, ठीक है। ये सारा चीज़ जो है ना टेक्निकल चीज़ है, और टेक्निकल चीज़ टेक्निकल आदमी को समझ में आएगा, हर किसी को समझ में नहीं आएगा। और एक बार अगर आप sentence का ANALYSIS करना सीख गए, ANALYSIS का मतलब होता है चीज़ों को तोड़ तोड़ कर समझना, फिर देखिएगा लैंग्वेज में आपका जो कमांड रहेगा ना, आप अपने आप में आग बन जाओगे, आग मतलब लैंग्वेज आपके लिए कुछ नहीं रहेगा, आप sentence स्ट्रक्चर के साथ खिलवाड़ करोगे, आप वर्ड्स के साथ खेलोगे आप। इसीलिए टेक्निकल चीज़ को समझो पहले, हर किसी को समझ में नहीं आ सकता है, ठीक है। तो इसीलिए अगर मैं जो बुक में लिखा हुआ है अगर उसी के भाषा में मैं बात करूंगा ना, तो आपको इतना आसानी से समझ में नहीं आएगा। लेकिन हाँ, जो समझदार होगा समझ, समझ में आ जाएगा। हम भी तो वहीं से पढ़ रहे हैं, हम भी तो उसी बुक से पढ़ रहे हैं, लेकिन हाँ मैं कोशिश कर रहा हूं कि मैं उसके भाषा में बात नहीं करूं। अगर मैं उसी के भाषा में बात करूंगा ना, तो फिर इससे बेटर है कि आपको बुक से ही पढ़ लेना चाहिए, फिर आप मेरे पास क्यों आओगे। तो इसीलिए मैंने इस चीज़ को अपना खुद का एग्जाम्पल भी मैं लेता हूं, ताकि चीज़ों को मैं तोड़ तोड़ के समझ पाऊँ, सम-, समझा पाऊँ कि Predicate आखिर होता क्या है, ट्रांजिटिव वर्ब आखिर होता क्या है, इंट्रांजिटिव वर्ब होता क्या है, Complement होता क्या है। देखो एक कंसेप्ट को समझाने के लिए कितने एग्जाम्पल लेने पड़ते हैं, लेकिन लोगों को मेहनत नहीं दिखेगा। लोग देखेगा अरे सर क्या बकवास कर रहे हैं आप, टाइम पास कर रहे हैं, वीडियो आपका बहुत बड़ा बड़ा रहता है सर, दस मिनट में वीडियो खत्म कीजिए, उतना टाइम हम लोगों के पास नहीं है देखने के लिए। नहीं है तो मत देखिए आप, है ना, नहीं है तो मत देखिए आप, कौन आपको देखने के लिए बोल रहा है। सीखने के लिए अगर आए हो तो भाई टाइम देना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, तो ये बात आपको समझ में आ गया। तो यहां पर हमने क्या देखा, मैंने आपको क्या बोला कि Predicate में, Predicate में, Predicate में वर्ब के अलावे, देखो ये तो Subject हो गया, Predicate में वर्ब के अलावे क्या चीज हो सकता है, Predicate में वर्ब के अलावे कौन-कौन सा चीज हो सकता है। तो Predicate में वर्ब के अलावे Object हो सकता है, और Predicate में वर्ब के अलावे मॉडिफायर हो सकता है। ये सारा चीज क्या है, ये सारा चीज जो आप देख रहे हो ना, ये सारा मॉडिफायर्स है, ये सारा मॉडिफायर्स है।
ये सारा मॉडिफायर्स है, ठीक है। और इसके अलावा क्या मिल सकता है, तो इसके अलावा देखो पहला चीज देखो वर्ब Predicate में हम वर्ब को साइड में रख रहे हैं, ये तो मिलता ही मिलता है। इसके अलावा और क्या मिलता है, तो इसके अलावा पहला चीज क्या मिलता है कि ऑब्जेक्ट मिलता है। दूसरा चीज आपको क्या मिल सकता है, मॉडिफायर्स मिल सकता है। और तीसरा चीज क्या मिल सकता है, ये आपको Complement मिलेगा। तीसरा चीज आपको क्या मिलेगा, ये कॉम्प्लीमेंट्स मिल जाएगा, ठीक है। ये चीज आपको मिल सकता है। बात समझ में आ रही है? हाँ, ऐसा ही थंबनेल होता है, बिल्कुल, ठीक है। तो Predicate में वर्ब के अलावे ऑब्जेक्ट, नहीं तो मॉडिफायर्स और नहीं तो Complement. बात समझ में आ रही है? किसी को कोई दिक्कत नहीं? हम्म, हाँ, ये बात सही बोल रहे हैं, फेल होने के बाद जरूर देखेंगे। ऑफलाइन भी, भी मेरे साथ ऐसा ही होता है। बहुत सारे बच्चे जो होते हैं ना, मेरे पास ऑफलाइन में भी बहुत सारे बच्चे हैं, लेकिन सारे अच्छे बच्चे आते हैं। पता है कैसे अच्छे आते हैं? क्योंकि जो पहली पहली बार कंपटीशन की तैयारी करने के लिए निकले हैं ना, वो मेरे पास आते हैं तो पहले दो क्लास पढ़ करके हमसे निराश हो जाते हैं, फिर छोड़ देते हैं, फिर जाते हैं कोई दूसरे कोचिंग में। पता है क्यों छोड़ देते हैं? क्योंकि मुझे झूठ बोलना आता नहीं है और मैं सीधे पॉइंट पे बात करता हूँ। बड़े-बड़े सपने मैं नहीं दिखा पाता हूँ, ठीक है। सपनों को बेचना मेरा आदत नहीं है। मैं मेहनत पे ध्यान देता हूँ, रियलिटी पे काम करता हूँ। और आज के बच्चों को चाहिए क्या? भीड़ चाहिए। जहाँ पर भीड़ ज़्यादा है, मास्टर साहब ज़्यादा शायरी मार रहे हैं, ज़्यादा इंटरटेनमेंट कर रहे हैं, ज़्यादा कॉमेडी कर रहे हैं। पढ़ाई हो चाहे मत हो, लेकिन कॉमेडी हो जाना चाहिए, हमारा इंटरटेनमेंट हो जाना चाहिए। तो ऐसे लोग पहले अलग-अलग जगह पे जा करके अपना कीमती समय पहले बर्बाद करते हैं, दो तीन साल बर्बाद करते हैं, उसके बाद पता चलता है कि कहीं से कुछ नहीं हो रहा है, तो फिर मेरे पास घूम के आते हैं। तो पहले दुनिया सारा देख लेते हैं कि दुनिया क्या सही था क्या गलत था, उसके बाद मेरे पास आते हैं। लेकिन मैं इस बात से बहुत खुश हूँ, चलो भाई, कि आप जब आपको रियलाइज़ हो जा रहा है कि क्या हमें पढ़ना था और क्या हम पढ़ रहे थे, तो आप रियलाइज़ होने के बाद आपको रियलाइज़ हो जा रहा है, आप उसके बाद आ रहे हैं मेरे पास, तो फिर मुझे सिखाने में और मज़ा आता है, क्योंकि अब आपको गलती का एहसास हो गया है। लेकिन फर्स्ट टाइम लोग हमारे पास नहीं आते हैं, क्योंकि फर्स्ट टाइम लोगों को चाहिए थोड़ा तड़क भड़क, झूठ बा-, झूठे बात बोलने वाले लोग, झूठे सपने बेचने वाले लोग चाहिए। और वो चीज़ मैंने दोनों जगह देखा है, ऑफलाइन में भी देखा और ऑनलाइन में भी देखा, ये चीज़ दोनों जगह पे हो रहा है। हम्म। और रही बात, कभी कभी पता नहीं, कभी कभी मैं सच्चाई बात बोलता हूँ तो कभी कभी लोग बोलते हैं सर ज़्यादा मोटिवेशन मत दीजिए, ज़्यादा मत बोलिए। अरे भाई, हम कोई फालतू का बात, झूठ बात नहीं बोल रहे, रियल बात बोल रहे हैं, ठीक है। और रही बात, अगर हम जो चीज़ भी पढ़ा रहे हैं अगर गलत पढ़ा रहे हैं ना, तो तुम मेरे सामने आ जाओ, मैं अपना एड्रेस, नंबर, पता सब दे दूंगा, ठीक है। और लाइव क्लास में तुम हमको बताना, लाइव क्लास में कि हम क्या गलत पढ़ाए हैं, ठीक है। चैलेंज एक्सेप्ट करने के लिए हम हमेशा रेडी रहते हैं, ये मत सोचना, ठीक है, कि हम जो चीज़ पढ़ा रहे हैं वो सही पढ़ा रहे हैं या गलत पढ़ा रहे हैं। हम्म। देखो अब यहां पर हम आ, कुछ और sentence लेते हैं यहां पर। देखो।
देखो तो यहां पर जो मैं अभी तीन एग्जाम्पल लूंगा ना, तो इससे पहले हमने क्या देखा था, पहले वाले एग्जाम्पल के साथ हम फिर से चलते हैं। देखो यहां पर हमने क्या देखा था, यहां का Subject है जॉन, यहां का Subject है जॉन, और वर्ब क्या है, वर्ब स्पीक। वर्ब क्या है, वर्ब स्पीक है, वर्ब स्पीक है, वर्ब क्या है, वर्ब स्पीक है। और स्पीक कैसा वर्ब है, स्पीक ट्रांजिटिव वर्ब है। स्पीक क्या है, ट्रांजिटिव वर्ब है। स्पीक क्या है, ट्रांजिटिव वर्ब है। और ट्रांजिटिव वर्ब को अपने बाद क्या चाहिए होता है, Object चाहिए होता है। इसके बाद अपने बाद Object चाहिए होता है। बात समझ में आ रही है? लेकिन अभी जो मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं देखिएगा, यहां पर Subject जॉन है, ये Subject है, और जो स्लिप्स है ना ये वर्ब है। अब मुझे ये बताना कि स्लिप क्या है, स्लिप ट्रांजिटिव वर्ब या इनट्रांजिटिव वर्ब है? सात जन्म तक नहीं भूलोगे। <laughs> सात जन्म तक नहीं भूलोगे। अरे भाई आ, मैंने देखा है कहीं पर किसी का थंबनेल में भी हाल में, और वो बहुत बड़े चैनल है, मैं मतलब उसका नाम नहीं ले सकता हूँ, ठीक है, नाम लेना सही नहीं रहेगा, लेकिन हाँ बहुत बड़े चैनल है, बहुत बड़े चैनल है, और वो चैनल इंग्लिश के लिए फेमस नहीं है, वो दूसरे Subject के लिए फेमस है और पूरे दुनिया जानता है उस चैनल के बारे में, ठीक है। लेकिन उसमें अब चूंकि वो बहुत बड़ा चैनल हो गया तो अलग अलग Subject के लिए टीचर रखे जा रहे हैं उसमें। अब उसमें टीचर चाहे जो भी हो, जो व्यक्ति उस चैनल को बनाए हैं, उस चैनल पे जो कुछ भी अपना वो क्लास लेते हैं, पढ़ाते हैं, बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, नो डाउट बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, ठीक है, पूरे दुनिया उनका फ़ैन है। लेकिन अब वो अपने टीम में बहुत सारे टीचर को लाए हैं और अपने टीम में बहुत सारे ऐसे टीचर जिनको उस Subject का ज्ञान भी नहीं है और फिर भी पढ़ा रहे हैं, लेकिन फिर भी उनके वीडियो पे इसलिए व्यूज आ रहे हैं क्योंकि जो उस चैनल का जो ऑनर है ना, वो एक बहुत अच्छे इंसान भी है, टीचर भी हैं, तो उनके कारण से उनके पास व्यू ज़्यादा जा रहे हैं। लेकिन जो टीचर ऑनर है वो Subject नहीं पढ़ाते। तो मैंने देखा एक जगह इंग्लिश का कोई टेंस वेंस में थंबनेल में लिखा हुआ था कि काश बचपन में ऐसा टीचर मिल जाता तो टेंस हमें आज तक याद रहता। थंबनेल में लिखा हुआ था काश बचपन में ऐसा टीचर मिल जाता, ठीक है। और उस वीडियो में अभी तक I guess कि एट हंड्रेड के व्यू चले गए। मैंने भी सोचा भाई कि क्या ऐसा चीज़ है जो बचपन में हमें नहीं बताया गया, हम भी देखे थोड़ा। मैंने भी उस वीडियो को दस पंद्रह मिनट देखा, मुझे देखा कि मैंने इतना गलत गलत चीज़ पढ़ा रहे हैं। पता है उस, उसमें उस वीडियो में राइट वर्ब को या गो वर्ब को या कम वर्ब को, ऐसे वर्ब को बोल रहे हैं कि ये जो है ना ये रेगुलर वर्ब्स है। क्या बोल रहे हैं कि ये रेगुलर वर्ब्स है, ये रेगुलर वर्ब्स है।
ये रेगुलर वर्ब्स है। अरे भाई रेगुलर वर्ब्स हम उसे कहते हैं जिसका पास्ट फॉर्म बनाने के लिए हम ईडी लगाते हैं। क्या आप इसका पास्ट फॉर्म जब बनाओगे राइट का तो क्या आप ईडी लगाओगे? अरे राइट का तो पास्ट फॉर्म रोट होता है, तो यहाँ पर कहाँ से ईडी लगा? यहाँ तो ईडी लगा ही नहीं। आप अगर गो का पास्ट बनाओगे तो क्या गो में आप ईडी लगाओगे? क्या गो में ईडी लगाओगे? गोड होता है, ऐसा तो नहीं होता है। गो का पास्ट फॉर्म वेंट होता है। तो जिन वर्ब्स, जिन वर्ब्स का पास्ट बनाने के लिए आप ईडी लगाओगे ना, वही सारे वर्ब्स को हम रेगुलर वर्ब्स बोलते हैं। लेकिन जिनका पास्ट बनाने के लिए ईडी नहीं लगता है उसका तीनों फॉर्म अलग होता है। उसका प्रेजेंट वाले फॉर्म भी अलग होता है, पास्ट वाले भी और पास्ट पार्टिसिपल वाले अलग होते हैं। उसमें कोई भी जो फॉर्म है ना वो फिक्स नहीं होता है, उसको हम इरेगुलर बोलते हैं। और उस वीडियो में बता रहे हैं कि राइट एक रेगुलर वर्ब है, गो एक रेगुलर वर्ब है, कम एक रेगुलर वर्ब है। और व्यूअर्स भी बड़ा नादान होते हैं, व्यूअर्स भी बड़ा इनोसेंट होते हैं। नीचे लिखा है सर क्या सर गजब पढ़ाएँ सर आप, ठीक है sir, nicely explained sir, nicely explained sir. आपके जैसा टीचर सर अगर बचपन में मिल जाते ना तो आज तो हम बहुत बड़ा अंग्रेज बन जाते। मुझे लगा कि व्यूअर्स या ऑडियंस कितना नादान होता है, बस उसको झूठ अच्छा से बोलो फिर वही लोग आपके बहकावे में आ जाएँगे। बात समझ में आ रही है? तो कभी-कभी मुझे लगता है कि इंग्लिश पढ़ाना बहुत आसान है, कभी-कभी लगता है कि इंग्लिश पढ़ाना बहुत डिफिकल्ट है, और कभी-कभी लगता है कि बहुत आसान है। आसान इसलिए है क्योंकि अगर आपके पास इंग्लिश का बीस परसेंट भी नॉलेज है ना तो आप झूठ बोल करके पढ़ा सकते हो, ठीक है। अगर आप गलत भी पढ़ाओगे ना तो भी बच्चे मान लेंगे, क्योंकि इंग्लिश के बारे में बहुत सारे लोगों को उतना जानकारी होता नहीं और कॉमन सेंस भी नहीं लगाते हैं। हाँ सर आप पढ़ा रहे तो सही पढ़ा रहे होंगे, आप मास्टर है आप सही पढ़ाएँगे। भाई जरूरी नहीं कि मास्टर जो पढ़ाएगा वो सही पढ़ाएगा, कभी खुद भी तो चेक कर लिया कर लो, उसको वेरीफाई करो कि जो पढ़ा रहे हैं कि सही पढ़ा रहे हैं कि नहीं पढ़ा रहे हैं। लेकिन लोगों में ये सब जानकारी नहीं रखना, बस उसने डायलॉग अच्छा मारा, शायरी अच्छा मारा और आपको सपना बेचा, आप उस पर विश्वास कर लिए, ठीक है। हम्म। देखिए चलो भाई, तो यहाँ पर मुझे बताना, ये जो जॉ-, जॉन है ना, ये जॉन Subject है, ये Subject है और स्लिप्स वर्ब है। लेकिन स्लिप पता है कैसा वर्ब है? ये इनट्रांजिटिव वर्ब है। स्लिप जो है ये इनट्रांजिटिव वर्ब है। स्लिप क्या है? स्लिप इनट्रांजिटिव वर्ब है, क्योंकि इसके बाद ऑब्जेक्ट नहीं आएगा, क्योंकि ये क्या का भी जवाब नहीं देगा और किसको का भी जवाब नहीं देगा, ठीक है। लेकिन एक बात मैं बताऊँ, जो वर्ब होता है ना, वर्ब एक word का भी होता है और वर्ब एक से ज्यादा word का भी हो सकता है। वर्ब एक word का भी हो सकता है, वर्ब एक से ज्यादा word का भी हो सकता है, और वो वर्ब चाहे तो ट्रांजिटिव हो चाहे तो इनट्रांजिटिव हो, इट डजेंट मैटर। लेकिन वर्ब एक word का भी हो सकता है, वर्ब एक से ज्यादा word का भी हो सकता है, और ये डिपेंड करता है टेंस पे। अलग-अलग टेंस रहेंगे तो वर्ब, वर्ब खुद को एक्सपेंड कर सकता है। वर्ब एक word का भी हो सकता है, वर्ब एक से ज्यादा word का भी हो सकता है। जैसे देखो अभी हमने लिखा कि जॉन स्लिप्स, तो वर्ब कितने word के हैं? वर्ब यहां पर एक word का है, वर्ब यहां पर एक word का है, वर्ब यहां पर एक word का है, ठीक है। हाँ, उसके बाद देखो जॉन Subject है और इज और स्लीपिंग वर्ब है, ठीक है। ये जो दोनों चीज है ना, ये वर्ब है, लेकिन ये कितने word का है? ये दो word का है। एक word तो इसमें इज हो गया और दूसरा word कितना क्या हो गया, स्लीपिंग हो गया। तो यहां जो वर्ब है ये दो word का है, ये दो word का है, ठीक है। उसके बाद देखो, ध्यान दीजिएगा, जॉन यहां पर Subject है और ये जो है ये वर्ब है, ये वर्ब है। सभी जगह वही वर्ब आ रहा है, सभी जगह स्लीप ही आ रहा है, लेकिन क्या कर रहा है ये टेंस के अकॉर्डिंग अपने फॉर्म को एक्सपैंड कर रहा है, ठीक है। तो यहां पर ये वर्ब जो है ये तीन word का हो गया, एक हैज है, एक बीन है और एक स्लीपिंग है। तो यहां पर जो वर्ब है ये तीन word का है, ये तीन word का है, हाँ ठीक है, हाँ ये तीन word का है। बात समझ में आ रही है? I received a gift from my parents, sir here a gift is object of the verb, right, बिल्कुल सही है। यहां पर सिंपल सी बात है भाई, अगर कोई भी word वर्ब के बाद आ रहा है और वो उस वर्ब का रिसीवर है ना, तो वो ऑब्जेक्ट है। तो गिफ्ट यहां पर हंड्रेड परसेंट क्या है, गिफ्ट यहां पर हंड्रेड परसेंट ऑब्जेक्ट है, ठीक है। चलो, तो ये तीन word का है। तो इतना जान लीजिएगा कि Subject के बाद हमने क्या बोला, Predicate कैसे बढ़ता है। तो Predicate में वर्ब के अलावा और भी तरह तरह की चीजें होती हैं, लेकिन कभी-कभी Predicate, कभी-कभी Predicate को वर्ब ही एक्सपैंड कर देता है। और ये कैसे एक्सपैंड होता है, ये टेंस पे डिपेंड करता है। जैसे देखो ये सिंपल प्रेजेंट का टेंस है, ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूअस का है और ये प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूअस का है। तो वर्ब भी अपना दायरा को बढ़ा सकता है, ये बात को जान, जान कर रखिएगा, ठीक है। चलो उसके बाद यहां पर हम बात करते हैं intransitive verbs of incomplete predication, intransitive verbs of incomplete predication. तो बहुत सारे ऐसे वर्ब है, जैसे देखो, जैसे इज एम आर हो गया, इज ब्लैक वाले से लिख ब्लैक कलर वाव ना, is, is am are was were, is am are was were. इसके अलावे आप डायरेक्टली बी को भी ले सकते हैं क्योंकि बी से ही सब बना है। अच्छा, इसके अलावे आप टेस्ट ले लो, टेस्ट। इसके अलावे आप ले लो टेस्ट के अलावे स्मेल, स्मेल ले लो, ठीक है, टर्न, ग्रो, सीम, अपीयर, ठीक है, अपीयर हो गया। आ, इसके अलावे और भी, और भी बहुत सारे वर्ब्स आ जाएंगे। तो ध्यान देना, ये जो सारा चीज हमने लिखा ना, ये सारा वर्ब्स इंट्रांजिटिव है। ये सारे वर्ब्स जो हमने लिखा यहाँ पर, ये सारे क्या है, ये सारे वर्ब्स जो है ना, ये इंट्रांजिटिव है। ये सारे कैसा वर्ब है, इंट्रांजिटिव।
Intransitive verbs हैं। Intransitive verb, intransitive verbs of incomplete, incomplete predication, incomplete predication, intransitive verb of incomplete predication, intransitive verb, intransitive verbs of complete predication, intransitive verbs of complete predication का मतलब होता है कि जो इंट्रांजिटिव वर्ब्स को अब अपने बाद कुछ भी नहीं चाहिए। लेकिन कुछ इंट्रांजिटिव वर्ब्स ऐसे होते हैं जैसे कि ये सारा लिस्ट में हमने लिखा is am are was were be taste smell turn grow seem appear. तो कुछ इंट्रांजिटिव वर्ब्स ऐसे होते हैं जो अपने Predicate को पूरा नहीं कर पाते हैं, इसलिए इसका नाम क्या पड़ा, Incomplete Predication. तो इसका Predicate पता है कब कंप्लीट होता है? इसका Predicate को कंप्लीट करने के लिए हम इसमें क्या जोड़ते हैं? हम इसमें Complement जोड़ते हैं। हम क्या जोड़ते हैं? हम इसमें Complement जोड़ते हैं। Complement का काम क्या होता है? Incomplete चीजों को पूरा करना। तो ये सारे इंट्रांजिटिव वर्ब्स हैं और ये कभी भी Predicate को पूरा नहीं कर पाता है। Predicate को पूरा तभी कर पाएगा जब आप इसके साथ Complement जोड़ोगे। जब इसके साथ आप क्या जोड़ोगे? Complement, Complement जोड़ोगे। ठीक है, तो देखो मैं थोड़ा सा साइड हो जाता हूं ताकि आप बढ़िया से देख लो कौन कौन से ऐसे वर्ब्स हैं जो कि intransitive verbs of incomplete predication है। ठीक है, अब मैं बताता हूं कि क्यों इसे Incomplete Predication कहा जाता है, इसका मैं रीजन बताता हूं। हम्म। हाँ, स्टेटिव वर्ब्स भी कह सकते हैं क्योंकि इनमें कोई एक्शन नहीं होता। इसे हम कॉपुला वर्ब्स भी कहते हैं क्योंकि ये कहीं ना कहीं Complement को Subject से जोड़ने का काम करते हैं, लिंक करने का काम करते हैं, तो इसलिए इनका नाम लिंकिंग वर्ब्स भी, बहुत सारा नाम हो गया। इसको आप intransitive verbs of incomplete predication कह सकते हो, या फिर आप इसको लिंकिंग वर्ब्स भी कह सकते हो, या फिर आप इसको कॉपुला वर्ब्स भी कह सकते हो, या फिर आप इन्हें स्टेटिव वर्ब्स भी कह सकते हो। बात समझ में आ रही है? तो इनके, इनका Predicate कंप्लीट तभी कर पाता है जब अपने साथ ये Complement लेता है। जैसे फॉर एग्जांपल देखो यहां पर, जैसे आप यहां देख रहे हो, जैसे यहां पर लिखा है the earth is, the earth is, भाई Subject आपने दिया, आपने वर्ब भी दिया, ऐसा नहीं लग रहा है कि केवल Subject और वर्ब से पूरा नहीं हो पा रहा है ये sentence. क्या आपको लग रहा है कि कंप्लीट sentence है? लग रहा है कि यहाँ पर कुछ और जुटना चाहिए तभी ये अर्थ के मीनिंग को पूरा कर पाएगा। अच्छा, जॉन सीम्स, क्या भाई जॉन दिख रहा है, जॉन दिख रहा है, जॉन दिखता है, क्या दिखता है ये तो पूरा बताइए ना। अच्छा, the milk turn, milk turn हो गया मतलब बदल गया, एक, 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 एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में चेंज हो जाना। ठीक है, तो नहीं लग रहा है कि यहाँ पर कुछ होना चाहिए तभी अपने मीनिंग को पूरा कर पाएगा। अच्छा, हनी टेस्ट, हनी का स्वाद होता है, भाई क्या होता है, कैसा स्वाद होता है ये तो बता दो ना, तो पूरा नहीं कर पा रहा है। ये वर्ब ऐसा है तो इंट्रांजिटिव, लेकिन फिर भी अपने मीनिंग को पूरा नहीं कर पा रहा है। मतलब लग रहा है कि जब तक आप यहाँ पर कुछ दोगे नहीं, जब तक आप यहाँ पर कुछ दोगे नहीं, मतलब जब तक आप Complement नहीं दोगे ना, तब तक ये अपने मीनिंग को पूरा नहीं कर पाएगा। ठीक है, तो इसलिए ये जो वर्ब है is, seem, टर्न, टेस्ट, ये सब इनट्रांजिटिव तो है, लेकिन ये Incomplete Predicate को दिखाता है। इसलिए Predicate को हमें कंप्लीट करना है तो इसके साथ यहाँ पर Complement जोड़ना पड़ेगा, Complement जोड़ना पड़ेगा। जैसे देखो, जैसे इन्हीं एग्जाम्पल्स को हमने यहाँ पर रीराइट किया, ठीक है। तो जब इन एग्जाम्पल्स को रीराइट किया हमने, तो देखो अब क्या हो रहा है, the earth is, the earth is, earth क्या है भाई, राउंड है। राउंड हम किसको बोल रहे हैं, अर्थ को बोल रहे हैं, ठीक है। अच्छा, जॉन सीम्स अपसेट, जॉन परेशान दिख रहा है, तो हम अपसेट किसको बोल रहे हैं, जॉन को बोल रहे हैं। द मिल्क टर्न सार, सार का मतलब खट्टा होता है, दूध खट्टा हो गया, भाई हम सार किसको बोल रहे हैं, मिल्क को बोल रहे हैं। हनी टेस्ट स्वीट, हम स्वीट किसको बोल रहे हैं, हम हनी को बोल रहे हैं। तो आप एक चीज देख रहे हो, आप एक चीज देख रहे हो कि ये जितने भी word है ना, ये वर्ब के एक्शन को रिसीव नहीं कर रहा है, क्योंकि यहाँ पर तो कोई एक्शन हो ही नहीं रहा है। Intransitive verbs of in incomplete predication जो होते हैं ना, वो एक्शन नहीं बताते हैं, वो स्टेट बताते हैं। तो जब यहाँ पर कोई एक्शन रिसीव नहीं हो रहा है, ये क्या कर रहा है, ये Subject के मीनिंग को पूरा कर रहा है, ये Subject का ही रेफरेंस है। तो इसलिए यहाँ पर जो कुछ भी आप देख रहे हो, चाहे तो आप राउंड देख रहे हो, चाहे आप अपसेट देख रहे हो, जो बोल्ड पार्ट में लिखा हुआ, जो बोल्ड फॉन्ट में लिखा हुआ, ये सॉर दिख रहे हो या स्वीट दिख रहे हो, ये जितने भी वर्ड्स है ना, ये ऑब्जेक्ट्स नहीं है, ये सारे Complement है। ये सारे क्या है, ये सारे Complement है। बात समझ में आ रही है? अब देखो जैसे ही हमने इसके साथ Complement दिया तो अब sentence को पढ़ने के बाद आपको संतुष्टि मिलेगा, लगेगा कि हाँ बात अब आधा अधूरा बात नहीं है, अब कंप्लीट बात बताया जा रहा है। अब जो बात बताया जा रहा है अब कंप्लीट बात बताया जा रहा है, ठीक है। हाँ देखो, तो Complement में सर क्या क्या आ सकता है, Complement में क्या क्या आ सकता है, मतलब कौन कौन सा पार्ट्स ऑफ स्पीच आ सकता है Complement में। अब एक बात मैं बताऊं, Complement में कुछ भी आ सकता है, Complement में कुछ भी आ सकता है, एडवर्ब्स को छोड़ करके। एडजेक्टिव आ सकता है, नहीं एडवर्ब भी आता है Complement में, एडवर्ब भी आता है, Complement में कुछ भी आ सकता है। सिंपल सा मतलब है कि कोई भी, अ, ऐसे वर्ब्स के बाद कोई भी word आता है, कोई भी पार्ट्स ऑफ स्पीच का हो, और अगर वो, अ, Subject के मीनिंग को ही पूरा करने का काम करता है तो वह क्या है, Complement है। बात समझ में आ रही है? अब किसी एक वीडियो में किसी, अ, ज्ञानी बाबा ने, किसी महानुभाव ने, जब मैं पढ़ा रहा था कि sugar taste sweet, sugar taste sweet, ठीक है, तो हमने देखो टॉपिक मेरा कुछ और था, वो शायद एक्टिव पैसिव का टॉपिक था वो। तो मैंने बोला कि बाबू ये जो है ना शुगर क्या है, ये Subject है, टेस्ट क्या है, ये वर्ब है, और स्वीट को ऑब्जेक्ट मत समझ लेना क्योंकि ये किसका रेफरेंस है, ये Subject का रेफरेंस है। तो स्वीट जो है ना ये Complement है, स्वीट क्या है, ये Complement है।
ये जो है ये कॉम्प्लीमेंट है, ठीक है। अच्छा, इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है? स्वीट एक तरह से विशेषता बता रहा है किसका? नाउन का। तो इसका मतलब है कि स्वीट जो है ये एडजेक्टिव है, ये एडजेक्टिव है। तो मैंने क्या बोला? मैंने बोला कि बाबू ये कॉम्प्लीमेंट है। कैसा कॉम्प्लीमेंट है? एडजेक्टिव कॉम्प्लीमेंट है। बस उसके बाद मैं आगे बढ़ गया फिर, क्योंकि मेरा टॉपिक पूरा कॉम्प्लीमेंट पे नहीं था, आज का टॉपिक कॉम्प्लीमेंट पे है। फिर मैं आगे बढ़ गया। अब किसी महान ज्ञानी बाबा ने कमेंट क्या किया है कि सर क्या गलत पढ़ा रहे हो आप, Complement sir adjective, adjective complement तो सर होता है सर, नाउन कॉम्प्लीमेंट भी तो होता है सर, नाउन भी तो कॉम्प्लीमेंट का काम करता है। तो भैया मैंने कब बोला कि नाउन कॉम्प्लीमेंट नहीं होता है? मैंने कब बोला? मैंने उस वीडियो में बोला ही नहीं, क्योंकि वो मेरा कॉम्प्लीमेंट का टॉपिक, कॉम्प्लीमेंट का टॉपिक नहीं था। बस कॉम्प्लीमेंट का एक रेफरेंस आ गया, कि एग्जाम्पल आ गया तो मैंने बता दिया। तो मेरे नहीं बोलने से ऐसा थोड़े है कि मैं नहीं जानता हूं कि नाउन कॉम्प्लीमेंट नहीं होता है, एडवर्ब कॉम्प्लीमेंट नहीं होता है, पार्टिसिपल कॉम्प्लीमेंट नहीं होता है। तो कुछ भी अज्यूम मत कर लेना, ठीक है, कुछ भी अज्यूम मत कर लेना। हाँ, ऐसे आप बोल सकते थे कमेंट में सर कि, या फिर अगर आप, आपके कमेंट से मुझे लगा कि आप मुझसे पूछ नहीं रहे हो, आप मुझे सिखा रहे हो, अगर आपको ये जानना था तो आप ऐसे पूछते सर क्या नाउन भी कॉम्प्लीमेंट का काम करता है, तो मैं कमेंट में रिप्लाई करता हाँ नाउन भी कॉम्प्लीमेंट का काम करता है। आप बोल रहे हो कि सर क्या गलत पढ़ा रहे हो आप, adjective complement sir adjective complement होता है तो सर नाउन भी तो कॉम्प्लीमेंट होता है, तो हमने कब कहा भाई कि नाउन कॉम्प्लीमेंट नहीं होता है, है ना। तो कुछ भी लोग मतलब, और सारे ज्ञानी बाबा लोग हमारे ही वीडियो में आते हैं, जो गलत सलत पढ़ा रहे हैं उनको बोल रहे हैं वाह sir you are god for me, you are a great teacher in the world, और सारा ज्ञान हमारे वीडियो पे लोग आकर के देने लगते हैं। दिक्कत है ना कि मैं रियल चीज पढ़ा दे रहा हूं, इसीलिए सारा ज्ञान मेरे ही पास आता है। देखो तो अब मैं बता रहा हूं कि कॉम्प्लीमेंट के जगह पे क्या-क्या आ सकता है। देखो भाई देख लो पहले अभी, नहीं तो बाद में मत बोलना कि सर आप ये चीज नहीं पढ़ाए थे, फिर ये ज्ञान हम कमेंट में नहीं देखना चाहते हैं। देखो कॉम्प्लीमेंट नाउन भी हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट प्रोनाउन भी हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट एडजेक्टिव भी हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट एडवर्ब भी हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट इन्फिनिटिव भी हो सकता है, कॉम्प्लीमेंट पार्टिसिपल भी हो सकता है, और कॉम्प्लीमेंट कोई फ्रेज भी हो सकता है। देख लो इतने सारे होते हैं, ठीक है। उस वीडियो में मैंने केवल बोला था कि एडजेक्टिव कॉम्प्लीमेंट है, इसलिए बोला था क्योंकि वहां पर एग्जाम्पल में एडजेक्टिव था। अगर नाउन वाला एग्जाम्पल होता तो नाउन वाला भी बताते हैं, अगर प्रोनाउन वाला होता तो प्रोनाउन वाला भी बताते हैं, अगर फ्रेज वाला होता तो फ्रेज वाला भी बताते हैं, ठीक है। हाँ बात समझ में आ रही है? I tested sugar is con, uh, is context, uh, I tested sugar is context, uh, transitive verb हो सकता है। हाँ बिल्कुल, हाँ कॉन्टेक्स्ट यहाँ पर चेंज हो गया ना, कॉन्टेक्स्ट चेंज हो गया तो बिल्कुल वहाँ पर टेस्ट जो है ना, uh, वहाँ पर वो स्थिति नहीं बता रहा, वो एक एक्शन बता रहा है, तो जब एक्शन बताएगा तो ट्रांजिटिव हो जाएगा, ठीक है। तो देखो एग्जाम्पल से समझो, एग्जाम्पल से समझना। देखो, अ, यहाँ पर हम राहुल को स्टूडेंट कह रहे हैं, राहुल को स्टूडेंट कह रहे हैं, तो देखो स्टूडेंट क्या नाउन है भाई, नाउन है तभी तो इसके पहले आर्टिकल ए लग रहा है, तो इसका मतलब है कि यहाँ जो कॉम्प्लीमेंट है ना ये एक नाउन है, ठीक है। अच्छा, द बैग इज माइन, अब देखो यहाँ जो कॉम्प्लीमेंट है ये माइन है, और माइन क्या है, ये प्रोनाउन है, ये एक पजेसिव प्रोनाउन है, तो यहाँ पर जो कॉम्प्लीमेंट है ये प्रोनाउन है, ठीक है। अच्छा, the night, the night grew dark, भाई रात अंधेरा हो गया। अब देखो डार्क किसकी विशेषता, नाइट की विशेषता, तो जो नाउन की विशेषता बताता है वो एडजेक्टिव होता है, तो यहाँ जो कॉम्प्लीमेंट है ये एक एडजेक्टिव है। बात समझ में आ रही है। उसके बाद द चाइल्ड फेल अस्लिप, अब अस्लिप को एडजेक्टिव मत समझ लेना, ये एक मॉडिफायर का काम करता है, ये एक एडवर्ब है। तो यहाँ जो अस्लिप है ना ये एक एडवर्ब है, ठीक है। उसके बाद द हाउस इज, भाई घर है, क्यों है, तो किराए पे देने के लिए। द हाउस इज टू लेट, तो यहाँ पर जो कॉम्प्लीमेंट है ना ये टू प्लस वी वन है, और टू प्लस वी वन को हम क्या बोलते हैं, इन्फिनिटिव बोलते हैं। टू प्लस वी वन को इन्फिनिटिव बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, शी सीम्स डिस्ट्रेस्ड, तो डिस्ट्रेस्ड में देखो ईडी लगा हुआ है, तो कभी-कभी होता क्या है कि, कभी-कभी क्या होता है कि कोई वर्ब होता है ना, वर्ब भी एडजेक्टिव की तरह काम कर सकता है, लेकिन तब वो पार्टिसिपल कहलाता है। तो अगर कोई भी वर्ब आईएनजी के फॉर्म में हो, जैसे देखो हमने इंटरेस्ट को लिख दिया इंटरेस्टिंग, हमने इंटरेस्ट को लिख दिया इंटरेस्टिंग, और इसका हम अगर पास्ट पार्टिसिपल फॉर्म में बनाए तो ये इंटरेस्टेड हो जाएगा, ये इंटरेस्टेड हो जाएगा। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर हो क्या रहा है, यहां पर हमने वर्ब को, एक वर्ब में हमने आईएनजी लगाया, आईएनजी को क्या बोलते हैं, वी फोर बोलते हैं, और एक में हमने ईडी लगाया, ईडी क्या हो गया यहाँ पर वी थ्री हो गया। तो ध्यान देना वी फोर और वी थ्री जो वर्ब होता है ना वो पार्टिसिपल कहलाता है। बात समझ में आ रही है? तो यहां पर देखो डिस्ट्रेस्ड में ईडी लगा हुआ है, यहां पर ईडी लगा हुआ है, तो ये क्या है, पार्टिसिपल है। तो हम कह सकते हैं कि यहाँ जो sentence है ना, यहाँ जो कॉम्प्लीमेंट है ये एक पार्टिसिपल है, ये एक पार्टिसिपल है। अब देखो the medicine is of no use, अब ऑफ नो यूज जो है ना ये एक word का नहीं है, ये एक से ज्यादा word का है, और कोई भी चीज जब एक से ज्यादा word का होता है तो उसे हम फ्रेज कहते हैं। तो यहाँ पर एक फ्रेज क्या कर रहा है, ये Complement का काम कर रहा है, यहाँ पर एक फ्रेज Complement का काम कर रहा है, ठीक है। हम्म, बात समझ में आ रही है? ठीक है, हाँ। तो अब आपको समझ में आ गया कि Complement हम किसको कहते हैं, ठीक है। तो ये हमारा वीडियो का आखिरी चीज़ है जो मुझे समझाना था, और अभी जो हमारा चैप्टर वन है ना ये अभी कंप्लीट नहीं हुआ, इसमें एक लेक्चर और आएगा जिसमें हम बात करेंगे Object Complement के बारे में, यानी सब ये सारा Subject Complement है, उसमें हम Object Complement के बारे में बात करें करेंगे और ऑब्जेक्ट के बारे में और विस्तार से जानेंगे, जैसे डायरेक्ट ऑब्जेक्ट हम किसे कहते हैं, इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट हम किसे कहते हैं, और फिर ये चैप्टर वन पूरी तरह से कंप्लीट हो जाएगा। फिर उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे फ्रेज। बात समझ में आ रही है?
तो आज का सारा चीज़ आपको समझ में आ गया, कोई दिक्कत नहीं किसी को। हाँ थोड़ा के, हालांकि देख, देखा जाए तो इसमें समझाने के लिए बहुत ज़्यादा कुछ था नहीं, लेकिन बहुत सारा एग्जाम्पल मुझे लेना पड़ा समझाने के लिए, तो इसलिए थोड़ा टाइम लगा, ठीक है। लेकिन हाँ, इतना टाइम लेने के बाद भी अगर आप नहीं समझ पाए तो इसमें मेरा कोई गलती नहीं है, ठीक है। चलिए, तो कैसा लगा आज का जो <clears throat> ठीक है, the movie is boring as present, present participle, हाँ प्रेजेंट पार्टिसिपल कॉम्प्लीमेंट कह सकते हो, बिल्कुल प्रेजेंट पार्टिसिपल कॉम्प्लीमेंट आप कह सकते हो, ठीक है। तो सारी चीज़ें आपको समझ में आ गया, किसी को कोई दिक्कत नहीं। तो एक्चुअल में जो आप हमारा वीडियोस जो फॉलो कर रहे हो ना, आप एज अ स्टूडेंट नहीं पढ़ रहे हो, आप एज अ फ्यूचर टीचर पढ़ रहे हो, क्योंकि हमारे वीडियो ज़्यादातर टीचर लोग पढ़ते हैं, क्योंकि बहुत सारे इसमें जो कंसेप्ट होते हैं, जो डाउट होते हैं ना, सारा दूर हो जाता है इसमें, जो टीचिंग के समय में ज़्यादा यूज़ होता है। अगर आप खुद टीचिंग करोगे ना तो ये सारा चीज़ आपको पता होना चाहिए कि कॉम्प्लीमेंट किसको कहते हैं, मॉडिफायर किसको कहते हैं, Attributes किसको कहते हैं। ये सारा एक नॉर्मल इंग्लिश स्पीकर को या स्टूडेंट का जरूरत नहीं है। स्टूडेंट का मतलब क्या है कि बस हम इंग्लिश में बात कर लिए, मेरा काम हो गया। लेकिन अगर आप कोई एग्जाम दे रहे हो, चाहे वो टीचिंग का एग्जाम हो, चाहे वो किसी और कॉम्पिटिशन का एग्जाम हो, जहाँ पर इंग्लिश का टेस्ट होता हो, वहाँ पर आपको भाई इतना सारा डिटेल जानना पड़ेगा। अदरवाइज केवल आपको कम्युनिकेशन सीखना है, बोलने सीखना है, तो इतना ज़्यादा गहराई में जाने का जरूरत नहीं है। मैं spokenenglish का भी क्लास रेगुलर लाऊंगा, लाइव क्लास, ठीक है, उसमें भी मैं बताऊंगा कि spokenenglish कैसे सही करना है, और आ, उसका एक प्रॉपर क्लास भी लाएंगे हम ऑनलाइन spokenenglish का, ठीक है। लेकिन अगर हाँ ग्रामर के बहुत गहराई में जाना है आपको, एक मतलब लैंग्वेज का अच्छा जानकार बनना है ना, तो फिर वीडियोस को फॉलो कीजिए और बढ़िया से फॉलो कीजिए। सारा सारा डाउट, जीवन भर का जितना भी ग्रामर का डाउट होगा ना, हमारे वीडियो से दूर हो जाएगा। अगर कोई एक भी डाउट रह गया ना, तो आप मुझसे पर्सनली कॉन्टेक्ट करना, मैं आपके डाउट को क्लियर करूंगा, ठीक है। चलिए, तो आप लोग वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर दीजिएगा। बस यही आपसे मेरा एक उम्मीद रहता है, एक अपेक्षा रहता है। मुझे आपसे कोई पैसे वैसे का ज़रूरत नहीं है, मुझे कोई पेड कोर्स हम नहीं यहाँ पर बेचने के लिए आए, लेकिन इतना भी अगर आप नहीं कर पाएंगे ना, तो आप मेरे साथ न्याय नहीं करेंगे, इस चैनल के साथ न्याय नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए, तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद आपके पेशेंस के लिए कि आपने वीडियो को एंड तक टिका। मिलते हैं आप सभी से अगले क्लास में, अगले लेक्चर में। टिल then, bye bye.